नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सन्मार मंगलवार के दिन हन्मान जी की अगर बिसेश अराधना की जाए तो जीवन से सनी दोस्तों उतरता ही है साथ ही राहू केतु भी सांध हो जाते हैं जीवन के हर कस्ट हर मुस्किलों से बाहर निकलने में हन्मान जी आपको मदद करते हैं हन्मान जी जरूरी नहीं है कि आप तमाम तरीके के फूल या फिर बेलपत्र अर्पित करके उनको मनाए आप सधा भक्ती से अगर एक डीपक भी जला देते हैं या फिर आप हन्मान चलिस भी पढ़ लेते हैं तो उतना ही काफी है लेकिन विसेश मनो कामनाओं की पूर्ती के लिए एक छोटा सा प्रियोग अगर आप करते हैं तो जीवन के सारे कस्टम इरते हैं तो उनको परसंद करने के लिए कुछ खास वस्तुए हैं आज हम आपको विस्तार से बताएंगे कि हनमान जी को अर्पित करने के लिए एक तो पहली चीज होती है आप उनको कैसे खाने पीने की वस्तुए के द्वारा उनको मनाएं दूसरी होती है कैसे आप पूजा करके उनको मनाएं तो खाने पीने की जब वस्तुए की बात आए तो उसमें तुलसी के पत्ते जरूर डाल अगर आप मंगलवार की साम हनमान जी को पान का बीड़ा अरपित करते हैं अब ये बीड़ा कैसे बनेगा पान के पत्ते पर आप वैसे पान वाले से भी बनवा सकते हैं आप कोई दिकत नहीं है कहिएगा सिर्फ कि उसमें जर्दा और जो चूना बेगरा होता है वो सब ना ड देगा आपको अगर आप घर में बनाना चाहते हैं तो पान के पत्ते का डंठल हटा ले अब इसके उपर लॉंग इलाची मिसरी रखें केसर बेगर है तो भी रख दें पान का बीड़ा बनाकर आप अनवान जी को अरपित कर दें लॉंग जरूर रखिएगा तो जो पान में घोर संकट है या ऐसा काम है जो आपको लगता है बीना भगवान के आप पुरा करी नहीं सकते जब दब तक की कोई दिब्बे सकती आपके साथ ना हो तब आप अपनी जिम्मेदारी हनमान जी को सौंब दे पान के बीड़ा के रूप में तो पान का बीड़ा अरप अगर कर्जों की समस्या से ज्यादा परिसान है तो कथा मार्केट से खड़ित के ले आए सुखा वाब मिल जाएगा पान वाले के दुकान के पास उन्हीं के पास मिलता है और फिर लाकर आप अपने घर में ही यह प्रियोग कीजिएगा जो पेक्तिक कर्ज से पीड़ित है वो पूरा अपसाइट फेस करके खड़ा हो जाए और जमीन में तीन रेखाएं खीचे यह दखिए तीन खड़ी या पड़ी उससे मतलब नहीं है बस रेखा खीज दे और पैर से उसको मिटाए तीन बार लगातार तीन रेखा कीचे पैर से मिटाए यह मंगल बार के दिन की किजिए कर्ज कितना भी बड़ा हो आपको कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी आप दाहिने या बाएं जो भी आपको सुभीदा हो पैर उसी से आप मिटाए लेकिन तीन रेखाएं आपको खीचनी है जैसे आप खड़े हैं लक्षपन रेखा होता है बिलकुल वैसे ही तीन पैर से उसको मिटा दें बात्चीत मत कीजिए इस समय एकदम सांथ रहेगा और यह प्रियोग कर लें आप अपने घर में कहीं में कर सकते हैं इसका फल तुरंत बिलेगा क्योंकि यह महां प्रियोग है एक तरह का टोटका है बस टोकन नहीं लगना चाहिए इस बात का धिया दो लॉंग डाल कर जला कर हन्मान जी की आरती करें आपके जीवन के संकर दूर होंगे धन प्राप्ती के राह मिलेंगे जीवन की सारी परिसानिया दूर हो जाएगी कई बार क्या होता है धन की बहुत मुस्किले आती है बहुत प्रिसानी बढ़ जाती है तब एक छोटा सा प्रियोग आप कीजिएगा अब इस पर सिंदूर से स्वस्तिक बना लीजे लाल धागा बान दे इसके बाद इस नारियल को हनवान जी के चर्णों में रख दे और एक ही नारियल लेना है 11 मंगलवार लगातार इसको आप हनवान जी के चर्णों में रखें फिर उठाक ले फिर रखें फिर अरपीत करके रख लें तो 11 मंगल वार तक इस तरह से परियोग करें अब इस नारियल को लाल कपड़े में थोड़ा सा सर्सों के साथ बांध कर घर के दर्वाजे पर बांध दें अगर आपकी कुंडली का मंगल बिगड जाए आपको लगे कि मांगली दोस के कारण कदम कदम पर परिसानिया है दुरगटना योग भाई बेहनों से नहीं बनती भूमी भवन का सुख नहीं तब मंगल वार के दिन जब आप पुजा पाट करते हैं दीपक के नीचे लाल मसू होगा गुड चने का भोग तो यह भोग क्या है यह मंगल को सांथ करने का उपए है अगर आपकी कुंडली में मांगली दोस हैं बार बार आप गिर जा रहे हैं दुरगटना हो रहा है चोड़ चपेट की परिसानी ज्यादा है जीवन में तब आप गुड और चना चना फु लगा सकते हैं वैसे चने के साथ बुड ही अच्छा लगता है लड़ू लड़ू भी बहुत तरके होते हैं लेकिन हनमान जी को अगर आप बुंदी के लड़ू अर्पीत करें तो आपके समस्त ग्रह सांथ हो जाते हैं मन चाहा मनुकामना पुर्ण होता है और लड़ू हैं धन बहुत हैं तब 1 चोटा सा काम करें आटा ले उसका आप दीपक बना ले पाँच बरगत का पांच पत्ता ले आएnity प्रयोग सूबह कर सकते हैं तो पांच पत्ता बरगत का लेले हरें हारें पत्ते पर एक प्रते और घी होगा लेकर हनमान जी के बंदिर में जाएं साम के समय आप एक ठाली पे रखिएगा पांच बर्गत के पत्ते पांच दीपक और इसको आप हर्मान जी के मंद्रे में जाकर जलाकर उनकी आरती करें सनी देप की बाधाय सांथ होगी कर्जों की मुस्किले दूर हो जाएगी जीवन के कस्ट मीटेंगे और अगर धन आने के रास्ते नहीं थे तो वो भी बनने लगेंगे वैसे पीपल के पत्तों का माला बना कर भी हर्मान जी को पहनाने से कर्ज मुक्ती मिलती है कैसे बनाएंगे? आपको 11 पीपल के पत्ते लेने हैं और पत्ते को धोकर साफ कर ले इसके बाद इस पर सिंदूर और तेल चमिली के या फिर घी मिक्स करके हर एक पत्ते पर स्षीराम लिखिए फिर सबको धागा लाल धागा या मौली धागा के साहरे बांद कर आप इसको हनमान जी के गले में पहना दे आपके जीवन के जो बिगड़े हुए काम है वो बनने लगते हैं बिगड़े हुए काम यानि कि जो भी परिस्वानी है बलाएं है वो समाप्थ हो जाती है मुस्किलें दूर होती है और धन आने लगता है तो ये तो था पीपल का पत्ता का प्रियोग अब कई बार क्या होता है हनमान जी जो है आपके घर में छोटे बच्चे हैं बहुत परिसान करते हैं बहुत सरारती हैं आप चाहते हैं बच्चे बहुत बुद्धिमान हों बार- गाड़ी में लगाईए अब हनमान जी को जब यह सिंदूर लगाईएगा तो आपके हाथों में जो लगा रह गया उसको थोड़ा सा ले आईए और अपने बच्चे को नियमित रूप से इसी से टीका करें आपके बच्चे की एक अग्रता बढ़ेगी उनकी बुद्धी बहुत सिंपल है पर इसके अच्चूक आपको फल मिलते हैं तो हमने टॉपिक रखा है कि हनवान जी की पूजा में आप ऐसा क्या काम करें कि जीवन के कस्ट्री मिट जाए देखिए आपको दीपक में क्या डालना है देखिए एक तो आप दो लॉंग डालके सर्सों के तेल होती है आपके मन चाही मुराद पूरी होती है अगर लॉंग ना हो तब यहां पर आप दो काली मिर्च के दाने डालके जला सकते हैं अगर काली मिर्च भी नहीं है तो पीली सर्सों के दो चार दाने एक चुटकी लेकर डालकर जलाकर जलाकर पूरे घर में आरती करें इससे काम करें एक नीमू में चार लॉंग चुभोर कर हनवान जी के मंदिर में बैठ कर हनवान चलिसा पढ़ लें और इसको आप अपने पास रखें जो भी काम के लिजाएंगे उसमें सफलता मिलेगी बाद में कहीं मिट्टे में दवा दीजेगा कई बार जीवन में सत्तुर विर यानि साबुत उड़त के 38 दाने चावल के दाने लेने हैं 40 और यह बिल्कुल साबुत चावल होना चाहिए एक नीम्बू लेने घर से बाहर निकल कर जहां भी आपको साइड में जगह मिले थोरा से मिट्टी में गड़ा करें अपने सत्तुरू का नाम मनमें सुम्रन करते गड़े में चावल और जो आपने रखा है काली उड़त उसको डालकर नीम्बू कोस पे निचोड़ दें सत्रू सांत हो जाएंगे और बिना पीछे मुड़े घर आईएगा लेकिन अगर जीवन में कैसी भी परिसानी हो नोक्री की बैपसाई की बिबाह की संतान की जो भी म दोनों हाथों से लेकर बैतेवे जल में प्रभाहित कर दें आपकी समझ समस्या बैतेवे जल के साथ चली जाएगी अगर बैतावा जल ना मिले तब किसी भी पीपल के नीचे रख दीजेगा धन्यवाद